हेलो एवरीवन, मैं हूं ममता और स्वागत है आपका Kalakari Hub में।
यहाँ ली है फ्रेंड्स मैंने एक कढ़ाई और उसमें डाली है कच्ची मूंगफली, लगभग आधा किलो है ये। और ये वही मूंगफलियाँ हैं जिनका यूजेस हम बहुत सारी रेसिपीज़ में करते हैं, भून कर, कभी कच्चा, और किसी भी ग्रोसरी शॉप पे आसानी से मिल जाएंगी। और फ्रेंड्स इनको हमने भूनना स्टार्ट कर दिया है। गैस का फ्लेम कम रखा है। इस बात का आप ख़ास तौर पे ध्यान रखें कि हमें पूरी मूंगफली कम फ्लेम पे भूननी है, बिल्कुल भी हाई फ्लेम नहीं करना है। और जब आप स्टार्टिंग में इसको भूनना शुरू करें तब आप इसको एक बार चला के कुछ सेकंड के लिए छोड़ भी सकते हैं। स्टार्टिंग में करें लेकिन बाद में नहीं। अभी मैं आपको दिखाऊंगी। अभी मैंने मूंगफली रखी है और एक बार इसको अच्छे से चला दिया है कुछ सेकंड के लिए और फिर इसको मैंने लगभग आधा मिनट के लिए छोड़ दिया है। आप किचन में तब तक अपना कुछ और काम भी निपटा सकते हैं साथ-साथ में। तो कुछ मिनट के लिए छोड़ दिया है, मतलब लगभग आधा मिनट एक मिनट के लिए, और फिर से इसको चलाने लग गए हैं। लगभग पाँच मिनट बीच-बीच में कुछ-कुछ देर के लिए आप छोड़ दें और जब पाँच मिनट हो जाएंगे ना भूनते हुए, तब इसका रंग थोड़ा चेंज होने लगेगा। आपको शायद अभी कैमरे में कैप्चर नहीं हो पा रहा, बहुत हल्का सा कलर चेंज हुआ है। और पाँच मिनट के बाद जब हम भूनेंगे ना तब हम इसको लगातार ही चलाएंगे, उसको फिर तब छोड़ना नहीं है क्योंकि फिर मूंगफली कहीं-कहीं से ज़्यादा भुन जाएगी, कहीं कच्ची रह जाएगी। तो हमें पाँच मिनट के बाद लगातार भूनना है। और अभी काफ़ी कलर चेंज हो गया, ये देखिए हल्का जो पिंकिश कलर था ना स्टार्टिंग में, तो वो डार्क होना शुरू हो जाएगा, डार्क पिंकिश कलर हो जाएगा। ये देखिए आप, बहुत ही कलर जल्दी जल्दी अब चेंज होगा। पाँच मिनट के बाद ना बहुत जल्दी कलर चेंज होगा। और ये देखिए फ्रेंड्स, मूंगफली के छिलकों पर ना थोड़े थोड़े से हल्के ब्राउन कलर के ना निशान हो गए हैं, जो भुनने वाले होते हैं ना, जो जैसे रोस्ट होती है कोई चीज़, वो वाले ऐसे निशान हो गए हैं। और मैं अभी पास से दिखा रही हूँ आपको, देखिए सारी मूंगफलियाँ एक जैसी भुने के रेडी होंगी, ऐसा नहीं है कोई ज़्यादा भुन गई कोई कम। इसीलिए मैंने आपको बोला था गैस का फ्लेम कम रखना है। और बस अब ऐसे ही इसको चलाते रहेंगे। फ्रेंड्स, जब हम मूंगफली को रेत में या नमक में भूनते हैं ना, तब हम बीच-बीच में गैस का फ्लेम हाई भी कर लेते हैं स्टार्टिंग में भी, लेकिन बिना रेत के और बिना एंड के जब हम इसको भूनते हैं मूंगफली को, तो हमें गैस का फ्लेम कम रखना पड़ता है ताकि हमारी सारी मूंगफली एक जैसी रोस्ट हो, कोई ज़्यादा जले नहीं, कोई कच्ची ना रहे, अंदर तक रोस्ट हो और कड़वापन बिल्कुल भी ना आए मूंगफली में। तो ये देखिए इस तरह लगातार चलाते चलाते आपको पता चलेगा कि मूंगफली का कलर एकदम चेंज हो गया है, डार्क पिंक कलर हो जाएगा। बस तभी आप समझ लीजिए मूंगफली भुन गई है और गैस का फ्लेम हमने बंद कर दिया है। और अभी हम इन मूंगफली को एक थाली में निकाल लेंगे ताकि ये थोड़ा ठंडी हो जाए। बहुत गर्म है अभी। और देखिए आप कलर देखिए इसका कितना अच्छा कलर आया है। और इसको इस तरीके से फैला देंगे, अभी गर्म है और इसको अच्छे से ठंडा होने देंगे। सारी मूंगफली बिल्कुल एक जैसी भुनी है, कोई भी कम ज़्यादा नहीं भुनी। और ये लीजिए मूंगफलियाँ थोड़ी ठंडी हो गई हैं और ठंडी होने के बाद अभी हमें इनका छिलका उतारना है। देखिए फ्रेंड्स, किसी भी मूंगफली का ना छिलका ऐसे नहीं चटका है, बिल्कुल सही है। किसी को छिलके समेत खानी है तो आप वैसे भी खा सकते हैं। अभी हम देखिए मूंगफली ले रहे हैं। एक तो तरीका ये है, हाथ में इस तरीके से लें और इस तरीके से छिलका उतारते जाएं, उंगलियों से ही उतर जाएगा। और एक तरीका ऐसे है कि थोड़ी मूंगफली लें और दोनों हाथों से इस तरीके से रगड़ दें इनको, तो सारा छिलका इजीली उतर जाएगा, बहुत ही आसानी से उतर जाता है। जब हम लो फ्लेम पे मूंगफली को भूनते हैं ना तो छिलका बिल्कुल अच्छे से उतरता है, क्योंकि बहुत अच्छे से अंदर तक मूंगफली भुनती है और छिलका भी आसानी से उतर जाता है। जब तेज़ फ्लेम पे भूनेंगे ना तो वो छिलका चिपक जाता है कई मूंगफली पे, तो उतरता नहीं है। इस तरीके से हमने सारी मूंगफली के छिलके को उतार लिया है। ये देखिए छिलका इसी के अंदर है। चलिए अभी हमें ये छिलके को निकालना है। तो सबसे पहले तो क्या करेंगे, हम इस तरीके से इकट्ठा करेंगे, थाली को लेकर मूंगफली को एक जगह इकट्ठा करेंगे तो ऊपर छिलका आ जाएगा, तो उसको ऊपर से उठा के ऐसे निकाल लेंगे। और फिर दूसरा तरीका ऐसे है कि हम इस तरीके से ना इसको उछालेंगे मूंगफली को, थाली को पकड़ के इस तरीके से ना, जैसे छाछ वगैरह होता है ना तो कुछ चीज़ फटकते हैं ऐसे, तो वो छिलका जो होता है ना, जो लाइट चीज़ होती है वो आगे निकल जाती है। ये देखिए इस तरीके से हम उछालेंगे ना तो आगे निकल जाएगा छिलका और हम थोड़ा-थोड़ा करके हटा देंगे। और ये देखिए कितनी सुंदर मूंगफली हमारी रोस्ट हुई है। ये देखिए एक-एक मूंगफली बिल्कुल एक जैसी रोस्ट हुई है। मैं आपको नज़दीक से दिखा रही हूँ, बहुत ही टेस्टी लग रही है ये एकदम खाने में भी। और अब हम कोई एक एयर टाइट कंटेनर लेंगे, कोई भी डिब्बा ले लें या कांच का बर्तन ले लें, बस एयर टाइट हो, और इनको इसमें भर के रख देंगे। पता है फ्रेंड्स, ये मूंगफलियाँ ना मार्केट में बहुत कॉस्टली मिलती हैं, सिर्फ ये भून के रखने वाली मूंगफली होती है तभी उसके इतने पैसे ले लिए जाते हैं। लेकिन इसको आप आराम से घर पे भून सकते हैं और महीनों तक इसको खा सकते हैं, एयर टाइट डब्बे में बंद करके रखें। तो फ्रेंड्स बताइएगा कैसी लगी आपको आज की ये मूंगफली को रोस्ट करने की रेसिपी, इसका तरीका अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना। Thanks for watching.